नमस्कार आप देख रहे हैं DPP News और मैं हूँ आपके साथ साक्षी निर्माण इनके कारण आए दिन दुर्घटनाई भी होती रहती थी वहीं एक ओमिनी वैन और एक ट्रेक्टर के यहां पर फसने की खबर DPP News पर प्रकाशित हुई और अब DPP News की खबर का असर हुआ है मामले का प्रेश्यासन ने संग्यान लेते वे सड़क को गड़ा मुक्त करने के लिए करमचारियों को जुटा दिया है शायद अब जनता को इन गड़ों से निजात मिलेगी और दुर्घटनाई होने से भी टलेंगी आप भी कॉमेंट कर अपनी राये ज़रूर दें यदि आपके यहाँ पर भी किसी तरह की समस्या चल रही है तो आप हमारे नमबर 747 पर संपर्क कर जानकारी दे सकने हैं हमारे साथ बन इढहने के लिए धन्यवाद यदि आपने अभी तक DPP News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और हाँ लाइक कोमेंट वे शेयर करना भी ना भूले नमस्कार